हेलो दोस्तों, तो जिस तरीके से आपको मैंने आपके रैंक के बारे में एक्सपेक्टेड रैंक और आपका कौन-कौन सा कॉलेज मिलेगा लाइव में गूगल मीटिंग्स के अंदर हमने आप लोगों को पूरे आंसर्स दिए। तो इसी बीच में आपको पता है कि अब मेडिकल काउंसिल कमेटी ने काउंसलिंग की जो ऑल इंडिया कोटा की जो सीट्स हैं उनके लिए या और भी इंस्टीट्यूशंस के लिए जो डेट्स हैं उनको जारी कर दिया है और आप लोगों ने सबने देख लिया होगा। अब देखा तो सबने है, बट उसके अंदर क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं ये शायद किसी को ही पता होगा। तो इन सभी फैक्ट्स को लेकर के आपको डाउट्स जो हैं वो आपके क्लियर करने के लिए मैं आपके सामने हूं। तो हम देखते हैं कि सबसे पहले जो स्टूडेंट्स को डाउट आता है वो ये रहता है कि यार मुझे एक डाउट है कि राउंड वन में काउंसलिंग में अगर मेरे को सीट मिल जाती है तो यार मैं राउंड टू के अंदर ज्वाइन हो सकता हूँ क्या? अच्छा, राउंड वन में ज्वाइन होने के लिए मुझे पैसे देने पड़ेंगे क्या? फिर अगर कोई क्वेश्चन पूछता है कि यार ये पैसे वापस मिल जाते हैं क्या? कोई कहता है नहीं मिलते, कोई कहता है मिल जाते हैं। मतलब और कुछ तो ऐसे हैं जिनको लिटरली नहीं पता है कि रजिस्ट्रेशन भी कैसे करना है। बिल्कुल ये कोई वो नहीं है कि यार आप अपने आप के ऊपर ये करो कि यार नहीं यार पता नहीं क्या हो गया यार मुझे तो कुछ ही नहीं पता, ये ऐसे ना सोचें। एक्चुअली किसी को नहीं पता है, अगर जिनको पता है वो बहुत अच्छी बात है, बट किसी को नहीं पता है तो अपने आप के ऊपर ये फील ना करें। ये थोड़ा थोड़ा सा आपको इसका मैकेनिज्म समझने की जरूरत होती है और कुछ भी नहीं है। इतना हार्ड भी कोई बड़ी चीज़ नहीं है कि आपको पता चले कि आपको आपसे हो ही नहीं सकता है, आप तो है वो किसी की हेल्प करे बगैर, लिए बगैर आप कर ही नहीं सकते, ऐसा कुछ नहीं है। जब आपने NEET का एग्जाम पास कर लिया है मेरे प्यारे दोस्तों, तो आपके लिए इसको समझना कोई बड़ी टेढ़ी खीर नहीं है, बहुत सिंपल है। तो चलिए जी अपन देखते हैं कि किस तरीके से ये है। तो जिस तरीके से आपको हमने कि कौन सा कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा, आपकी रैंक, आपकी कैटेगरी, आपका डोमिसाइल देख करके जितने भी हमसे पॉसिबल हो सका उस तरीके से हम आपको बता चुके हैं। अब समय आ चुका है जो आपने नॉलेज और जो आपने आपके डाउट्स जो क्लियर करके बैठे हुए हो उसको अब फील करने का टाइम आ चुका है, उसको अब फाइनल करने का टाइम आ चुका है। कि जैसा कि आप जानते हैं कि NEET का स्केड्यूल जारी हो चुका है, जैसा कि आप जानते हैं कि काउंसलिंग का जो स्केड्यूल है उसकी डेट्स जारी हो चुकी हैं। तो वो डेट्स क्या-क्या हैं, क्या-क्या नहीं है, क्या प्रोसेसेस होते हैं, प्रोसेसेस करने के लिए कहाँ पर हमें लॉगिन करना चाहिए, ये बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। इनके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं स्टूडेंट के कि राउंड वन काउंसलिंग के अंदर मिलने के बाद राउंड टू ज्वाइन कर सकते हैं क्या, मॉपअप कौन ज्वाइन कर सकता है, कौन से इंस्टीट्यूट की काउंसलिंग जो है वो एमसीसी करवाएगा, अभी रजिस्ट्रेशन किसका चल रहा है, ऐसे थोक के भाव क्वेश्चंस दिमाग में चल रहे हैं। उन सभी का आंसर देने के लिए मैं आपके पास में ये वीडियो बना रहा हूँ। आप ये वीडियो देखिए, उसके बाद में आपके कोई भी डाउट आपके दिमाग में नहीं रहेगा। तो सबसे पहले अपन सिंपल ही चलते हैं। आपको पता होना चाहिए कि जो पांच मेजर स्टेप हैं उसमें काउंसलिंग होती है, करेक्ट। और ये काउंसलिंग कराता कौन है? वो कराता है एमसीसी, मेडिकल काउंसिल कमेटी। और ये एक्चुअली क्या होता है कि डायरेक्टर जनरल ऑफ हेल्थ सर्विसेज जो होते हैं उनकी जिम्मेदारी है कि इंडिया में जितने भी मेडिकल साइंसेज के अंदर जो कोर्सेज चलते हैं वो एमबीबीएस और बीडीएस की जो यूजी स्टूडेंट्स हैं उनको उस कॉलेज के अंदर एक एग्जाम एनटीए लेगा, वो एनटीए के रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग उनकी जिम्मेदारी है डीजीएचएस की कि वो उसको फील करें। तो वो हेल्प किसकी लेता है? एमसीसी की, मेडिकल काउंसिल कमेटी की, और वो आपकी काउंसलिंग चलाती है और उन्होंने आपको डेट दी है। अब वो डेट दी है किसकी? पांचों स्टेप्स की। अब पांचों स्टेप पहले समझ लेते हैं, फिर उनकी टाइम लिमिट भी देख लेंगे, करेक्ट। पांच स्टेप देखिए क्या है। स्टेप वन आपको देखो, स्टेप वन आप देखिए रजिस्ट्रेशन है, स्टेप टू फी पेमेंट है, स्टेप थ्री चॉइस फिलिंग है, स्टेप फोर सीट अलॉटमेंट है, स्टेप फाइव रिपोर्टिंग है। देखो इंपॉर्टेंट बात क्या है कि स्टेप वन में क्या करना है आपको, क्या नहीं करना है, किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है, ओके, ये अभी मैं बता देता हूं। पहले आप पांच स्टेप का एकदम सीक्वेंस देख लीजिए, करेक्ट। तो आपको पता होना चाहिए sequence, registration, fee payment, choice filling, seat allotment, reporting. अब एक आप अपने आप को एक कैंडिडेट मानिए, और मैं अब मान लेता हूं कि मैं कैंडिडेट हूं और मैं मेरी काउंसलिंग कराने के लिए बैठा हूं। तो मैं क्या करूंगा वेरी फर्स्ट, तो आपको बताता हूं। मैं गया www.mcc.nic.in की साइट पे लॉगिन किया। लॉगिन करते ही वहां पे पोर्टल खुला और वहां पे यूजी काउंसलिंग का एक फोल्डर है, बड़ा बड़ा फोल्डर। यूजी काउंसलिंग को क्लिक किया, क्लिक करते ही एक पेज और खुलेगा, उस पेज के अंदर है new registration left hand side के अंदर, और न्यू रजिस्ट्रेशन में क्लिक करते ही एक पेज खुल जाएगा जिसके अंदर आपकी डिटेल मांगी जाएगी, जैसे नाम, mother name, father name, date of birth, ये सारी वैलिड डिटेल्स जो हैं जो आपके एडमिट कार्ड के अंदर है वो as it is with spelling with space वैसे के वैसे फिल कर देनी है। और वहां पर जो फोन नंबर मांगे जाए वो फोन नंबर एक्टिव होना चाहिए क्योंकि उस पर ओटीपी आएगा। वो फोन नंबर लिखो और सबमिट दबा दो, कैप्चा कैप्चा कोड दे करके, सिक्योरिटी कोड दे करके, और सबमिट कर दो। सबमिट करने के बाद ओटीपी आएगा, ओटीपी ही पासवर्ड होगा, ओके। और जैसे ही ओटीपी आ जाएगा वहां पर दूसरा पेज खुल जाएगा जिसमें है न्यू रजिस्ट्रेशन साइन इन, और न्यू रजिस्ट्रेशन साइन इन के अंदर रोल नंबर और वो पासवर्ड एंटर करना है और क्लिक करना है। और जैसे क्लिक करोगे तो पेमेंट वाला जो ऑप्शन है वो खुल जाएगा। पेमेंट में क्या है आपके पास में, आपको क्या करना है, आपको पेमेंट करना है। स्टार्टिंग के अंदर दो फेजेस में पेमेंट होता है, first phase and second phase. उसी टाइम पे ही पहला पेमेंट वो लेते हैं काउंसलिंग कराने का पेमेंट, वो आपको रिफंड नहीं होता है। देखा था हूं, ये देखिए पेमेंट जो है यहाँ पे मैंने पेमेंट मेंशन किया है सभी का। दो टाइप का होता है, नॉन रिफंडेबल, ये रजिस्ट्रेशन फी होती है, ये कभी रिफंड नहीं होता, ये काउंसलिंग का पैसा है। और मैंने कैटेगरी वाइज इसको मेंशन कर रखा है, आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐड कर देंगे अपन एम्स, जिपमर, एएफएमसी सभी के लिए, मतलब कुल मिला के सभी इंस्टीट्यूशन के लिए इतना है, एक्सेप्ट डीम्ड यूनिवर्सिटी, इनके लिए अलग पैसा होता है।
ये है रिफंडेबल अमाउंट। इसका भी केस बताऊंगा मैं आपको, आप सिर्फ अमाउंट देख लीजिए, इतना इतना अमाउंट लगता है। डीम्ड यूनिवर्सिटी का 2 लाख लगता है और बाकी सारे इंस्टीट्यूशन के 10,000 रुपए लगते हैं, जनरल के और इनके 5,000 ओबीसी एसटी कैटेगरी के, करेक्ट। अब किस केस में ये अमाउंट रिफंड होगा, किस केस में ये रिफंड नहीं होगा, ये अलग केस है, मैं आपको वहां समझा दूंगा, करेक्ट। बट आपको कुल मिलाकर के अगर जनरल का कैंडिडेट है तो उसको 1000 और 10,000 यानी कि 11,000 रुपए पे करने होंगे अगर वो डीम्ड यूनिवर्सिटी को नहीं चाहता है तो। और अगर डीम्ड यूनिवर्सिटी में जाना चाहता है वो, तो यहाँ पर आपको 5,000 और यहाँ पे 2 लाख, तो 2,05,000 रुपए जमा कराने पड़ेंगे उनको। समझ में आ गया क्या नहीं आया? रजिस्ट्रेशन के टाइम पे इतना पैसा तो चाहिए ही, दोनों कैटेगरीज के लिए बता दिया मैंने, करेक्ट, ये वाली और ये वाले। अब आपने रजिस्ट्रेशन करा लिया, पेमेंट कर लिया, अब क्या है भाई, पेमेंट करने के बाद में नई नया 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 मंजरा क्या है, अब है जो आपने इतने दिनों से मेहनत कर रहे थे, सब स्टूडेंट ने अपना एक परफॉर्मा तैयार कर रखा था अपने रैंक के अकॉर्डिंग, वो क्या थी, कॉलेज की प्रायोरिटीज, चॉइस फिलिंग। तो वो अब चॉइस फिलिंग का टाइम है। चॉइस फिलिंग करोगे और आपको चॉइस फिलिंग करने के बाद में पता चले कि आज कर दिया तो लोगों को लगता है कि यार मैंने एक बार फिल कर दिया तो मैं क्या वापस इसको मॉडिफाई नहीं कर सकता? कर सकते हो, लेकिन उसकी डेट है, वो डेट मैं भी डिस्कस करूंगा आपके साथ में। चॉइस फिलिंग करा, मॉडिफाई किया और मॉडिफाई करके आप उसको फाइनल एक एक्स डेट तक आप क्या कर सकते हो, उसको लॉकिंग कर सकते हो। अब आपने चॉइस लॉकिंग कर दी, करेक्ट। अब चॉइस लॉकिंग की डेट क्या है वो मैं बता दूंगा आपको। चॉइस लॉक करने के बाद में क्या होगा साहब, चॉइस लॉक करने के बाद में अब एमसीसी वाले जो हैं उसको प्रोसेसिंग करेंगे 2 दिन के लिए। प्रोसेस करके वो एक दिन रिजल्ट देंगे, अलॉटमेंट करेंगे राउंड फर्स्ट काउंसलिंग का, और राउंड फर्स्ट काउंसलिंग के अलॉटमेंट होने के बाद में आपको रिपोर्ट करने के लिए जाना है। नेक्स्ट डे से 7 दिन का टाइम दिया जाएगा जिसमें आपको रिपोर्टिंग करनी है, करेक्ट। तो इसका मतलब समझिए, आपको कहा गया यहां पर आप इसको समझ लीजिए, रजिस्ट्रेशन, फी पेमेंट और चॉइस फिलिंग, और मैं यहां लिख देता हूं choice filling and locking, choice filling and locking, final locking तक फिलिंग करो, चॉइस फिल भी कर सकते हो, चॉइस को मॉडिफाई कर सकते हो, फाइनल लॉक कर सकते हो। इन सभी के लिए आपको जो टाइम दिया जाएगा ये है 7 डेज। कितने दिए ना, 7 डेज का टाइम है, ओके। फिर प्रोसेसिंग होगी और सीट अलॉटमेंट होगा, तो सीट अलॉटमेंट का जो रिजल्ट आएगा, ठीक है, तो रिजल्ट जो है सीट अलॉटमेंट का, प्रोसेसिंग का, इनका सबका ये जो है वो इसको लगेंगे 2 दिन प्रोसेसिंग के लगेंगे, 2 डेज प्रोसेसिंग, दो दिन लगेंगे प्रोसेसिंग में, फिर आपको सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट दे दिया जाएगा। ठीक है, अब मान लो सीट अलॉटमेंट होगी तो अब क्या करना है, उसके नेक्स्ट दिन के अंदर सेवन दिन, within within seven days, within seven days आपको रिपोर्ट करने के लिए जाना है। ओके, ये तो हो गया टाइम स्पैन। अब इसके ऊपर डेट्स अप्लाई कर देते हैं और टाइम अप्लाई कर देते हैं जो कि आपके एनटीए ने आपको दे रखा है। ओके, और कौन से कौन से इंस्टीट्यूशन के लिए दे रखा है वो भी मेंशन किया है। देखिए, ये देखो जो एनटीए ने आपको समझा रखा है, राउंड वन, राउंड टू और मॉपअप राउंड, दिख रहा है आपको तीनों। राउंड वन इन सभी इंस्टीट्यूशन के लिए NEET 15% all India quota, deemed universities, central universities like BHU, AMU etcetera, AIIMS and JIPMER and ESIC and AFMC, इन सभी में जहां पर भी एमबीबीएस सीट है, जहां पर भी बीडीएस सीट्स हैं, इन सभी की काउंसलिंग का जिम्मेदारी राउंड वन में और राउंड टू से कराने की, इन सभी इंस्टीट्यूशन की राउंड वन से और राउंड टू से कराने की जिम्मेदारी एमसीसी की है। ठीक है, इसके लिए आपसे वो रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं। तो जो भी कैंडिडेट विलिंग है वो आइए और इस तारीख से 27 तारीख से लेकर के दो नवंबर, 2 नवंबर रात को 12 बजे से पहले पहले क्या क्या काम करना है, उनको रजिस्ट्रेशन करवाना है, फी पेमेंट करवा देना है, चॉइस फिलिंग कर देनी है, मॉडिफाई कर सको तो कर दो इतने दिनों में, और फाइनल रात को 12 बजे 2 तारीख को रात को 12 बजे से पहले पहले लॉक करके बैठ जाना है। 7 दिन दिए गए हैं आपको इन सभी काम के लिए। ठीक है, ओके। अब यहां पर जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करा लिया और रजिस्ट्रेशन कराने के बाद अब आपका काम खत्म हो चुका है, कैंडिडेट का काम खत्म। अब चालू हो जाता है किसका काम, एमसीसी का काम चालू हो जाता है। और एमसीसी इसको क्या करेगा, प्रोसेसिंग करेगा, 2 दिन लेगा। और आपको पता है 4 तारीख तक, 4 नवंबर तक प्रोसेसिंग करेगा राउंड 1 में, और 5 तारीख को वो अलॉटमेंट कर देगा सीट को और रिजल्ट आपके सामने दे देगा। और सीट अलॉटमेंट होने के बाद में जिन जिन कैंडिडेट को सीट मिल गई है वो कैंडिडेट को वो नेक्स्ट 7 डेज देगा। 6 तारीख से 12 नवंबर तक की डेट दी जाएगी आपको वहां कॉलेज में रिपोर्ट करने के लिए। और यहां पर आपको क्या रिक्वायरमेंट है भाई, जिनको सीट अलॉट हो चुकी है ना राउंड 1 के अंदर, इनको रिक्वायरमेंट है किसकी, डॉक्यूमेंट्स की। किसकी रिक्वायरमेंट है, डॉक्यूमेंट्स। तो यहां डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन पूछ रहे थे कि हमें ऑनलाइन में डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं क्या नहीं करने। आपको रिपोर्टिंग कॉलेज में जाते टाइम हार्ड कॉपी ले जानी है डॉक्यूमेंट्स की ओरिजिनल, ओके, साथ में फोटोकॉपी एक एक दो दो ले जाओ बैकअप के लिए, ओरिजिनल ले जाना है डॉक्यूमेंट और पैसे ले जाने हैं साथ में जो जिन भी फीस है जिस कॉलेज की है, ठीक है, वहां जाकर के आप एडमिशन प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो सीट अलॉट होने के बाद। करेक्ट हुआ।
जिनको सीट अलॉट हो गई है और वो ज्वाइन नहीं करना चाहते तो मत करो ज्वाइन, कोई दिक्कत नहीं है, मैं बताऊंगा वो क्या कर सकते हैं। मत करो ज्वाइन, मत करो, कोई टेंशन नहीं है आप लोगों को, करेक्ट। तो ये दिन खत्म हो गए, यहां चीजें खत्म हो गई। अब मैं आपको बताता हूं वापस ये होने के बाद आप देखिए यहाँ पे 12 तारीख को मामला खत्म हो चुका है राउंड वन का, और आपको 18 तारीख तक का टाइम दिया गया है, ठीक है। 18 तारीख तक के टाइम दिया गया है, उस 18 तारीख के अंदर आप अपने डिसीजंस ले लो कि यार राउंड टू में जाऊं, नहीं जाऊं, यहां रहूं, नहीं रहूं, है ना। अब आपका राउंड टू चालू हो जाएगा। ये देखो राउंड टू, और राउंड टू के अंदर आप देख रहे होंगे कि आपको 18 तारीख से लेकर के 22 नवंबर, 22 नवंबर, 18 नवंबर से 22 नवंबर के बीच का टाइम दिया गया है। अगेन वही प्रोसेस के लिए, किसके लिए? रजिस्ट्रेशन, फी पेमेंट दोनों, and and choice filling and locking. अब आपको यहां पे बहुत कंफ्यूजन होगा, बहुत सारे स्टूडेंट यहां पे मेरे को डाउट पूछते हैं। यहां पर डाउट क्या है? यहां का डाउट ये है कि सर अगर जिसने राउंड वन के टाइम पे रजिस्ट्रेशन, फी पेमेंट और चॉइस फिलिंग करा दी है, उनको यहां पर वापस काम करना पड़ेगा क्या? वहां जहां ये काम करा दिया जिन्होंने, उन कैंडिडेट को यहां पर अगर जो आ रहे हैं, जो सीट लेकर के सेटिस्फाइड है उनके लिए नहीं है, जो अनसेटिस्फाइड है, जो अपग्रेड करना चाहते हैं, या फिर कोई नया ही कैंडिडेट आ रहा है जो यहां पर काउंसलिंग के लिए नहीं आया था, यहां पर आ रहा है, करेक्ट। अब मैं बताने जा रहा हूं जिसने पहले रजिस्ट्रेशन यहां पे करा लिया है, जो रजिस्ट्रेशन यहां करा चुका है उसको यहां पर वापस रजिस्ट्रेशन और फी पे करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहां पे सिर्फ उसको क्या करना है, चॉइस फिलिंग जो है उसमें मॉडिफिकेशन कर सकता है, ओके, क्योंकि पहले वाली choice filling null and void हो जाएगी, वो आपकी मानी नहीं जाएगी। आपको फ्रेश चॉइस भरनी है यहां पर। जो पहले वाले रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं वो यहाँ पे ओनली चॉइस फिलिंग करेंगे नई वाली। और जो कैंडिडेट यहां पर आया ही नहीं, जो नया आ रहा है राउंड टू में ही अब ज्वाइन हो रहा है, तो राउंड टू में जो ज्वाइन हो रहा है उसको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ेगा, फी पेमेंट भी करना पड़ेगा और चॉइस फिलिंग तो करनी पड़ेगी, लॉकिंग करनी पड़ेगी, करेक्ट। तो जितने भी टाइप के थे उन सभी ने चॉइस फिलिंग लॉकिंग कर दी। अब फिर अगेन प्रोसेसिंग होगा सेकेंड राउंड का, और सेकेंड राउंड प्रोसेसिंग के बाद में सेकेंड राउंड जो है उसकी सीट को अलॉट कर दिए जाएंगी और अलॉट कर दिए जाएंगे, और आपको पता है 25 नवंबर को अलॉट हो जाएंगी। और 25 नवंबर को अलॉट होने के बाद में 26 नवंबर से 2 दिसंबर तक का टाइम दिया जाएगा। उन सात दिनों के अंदर आपको अपने डॉक्यूमेंट, पैसे लेकर के उस स्टेट के अंदर उस कॉलेज की जगह जाना है और जाकर के आपको एडमिशन ले लेना है, जो सीट लेना चाहते हैं उनके लिए, करेक्ट। जो नहीं लेना चाहते वो मैं बताऊंगा आगे क्या करना है। ये डेट समझ में आ गई यहां तक? चलो जी, अब आता है मॉपअप राउंड। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन स्टूडेंट का यहां पे होता है कि सबसे पहले कि sir mop up round counselling कौन से कौन से इंस्टीट्यूट्स की होंगी, और दूसरी बात कि सर मॉपअप राउंड के अंदर कौन सा कैंडिडेट एलिजिबल होगा, तो एलिजिबिलिटी कैंडिडेट की, और सेकंड कौन सा इंस्टीट्यूट जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। कराता एमसी एमसीसी है इसको। मॉपअप के अंदर मैं बता देता हूं आपको, जो राउंड टू और राउंड टू के अंदर जो सम्मिलित थे, जो इंक्लूडेड थे, उनमें से ओनली ओनली दो ऐसे हैं जो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। बताओ कौन? एक 15% ऑल इंडिया कोटा वाली सीट्स और एक एएफएमसी वाली सीट। आप देख सकते हैं यहाँ पे देखो, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की deemed universities, ESIC, AIIMS and JIPMER only. मतलब एएफएमसी वाला कहता है कि हम तो राउंड वन राउंड टू से भरेंगे, अगर फिर भी नहीं आता है तो हम हमारे ले लेंगे, ठीक है। ऑल इंडिया वाले क्या कहते हैं, 15% वाले जो सीट यहाँ पे लेगा ले लेगा, अगर कोई नहीं लेता है, छोड़ देता है, तो हम वो किसको दे देंगे? ये देखो क्या क्या है, ट्रांसफर नॉन रिपोर्टिंग और non joining vacant seat to the state quota. ये राउंड टू खत्म होने के बाद में जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया, जो खाली सीट रहेगी, वो कहेंगे स्टेट को दे देंगे। स्टेट को बोलेंगे भाई आपके अंदर जो है जिन लोगों ने चॉइसेस भर रखी है ना, आपका अलॉटमेंट होगा ना सेकंड का, उसमें ये भी सम्मिलित कर लो और ये जो कैंडिडेट डिजर्विंग है उनको दे दो। करेक्ट हो गई बात? चलो जी, अब मॉपअप राउंड के लिए, राउंड टू के लिए, राउंड वन के लिए कैंडिडेट एलिजिबिलिटी और प्रोसेसिंग क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये समझना इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या होता है वो, देखिए सिंपल, देखिए मैं हूं, मैं काउंसलिंग करा रहा हूं, मैंने mcc.nic.in के अंदर लॉगिन किया और लॉगिन करने के बाद में मैंने रजिस्ट्रेशन करा दिया, फी पेमेंट कर दी और चॉइस फिल कर दी, लॉकिंग कर दी, उन जो भी डेट्स दी गई हैं उन डेट्स की लिमिट में, है ना, उनको देख लेना। एनटीए वाला जो साइट है ना उसकी डेट देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइम भी देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रजिस्ट्रेशन, फी पेमेंट और choice filling, modification and locking within time span आपने परफॉर्म कर दिया है, करेक्ट हो गया। अब NTA first round seat allotment करेगा। ये देखो फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट कर दिया, तो कैंडिडेट के पास में दो ऑप्शन है, या तो सीट अलॉट नहीं हुई है उसको, या फिर सीट अलॉट हो गई है उसको, ठीक है। अब जिसको सीट अलॉट हो गई है उसकी बात कर रहा हूं मैं। सीट अलॉट हो गई है तो उसके पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन क्या है भाई? पहला ऑप्शन ये है कि वो वो सीट ले ही ना, उसने नो रिपोर्टिंग, वो गया ही नहीं कॉलेज के अंदर, रिपोर्ट ही नहीं किया उसने, ठीक है, तो फिर वो क्या करेगा वो भी बताएंगे। दूसरा वाला कैंडिडेट कौन है जिसने क्या किया है, रिपोर्टिंग करी है। ये जो है वो कौन सा कैंडिडेट है, रिपोर्ट करने वाला है। जिसको जो कॉलेज अलॉट हो गया है वो रिपोर्ट भी कर सकता है और कहीं रिपोर्टिंग करने की जरूरत भी नहीं है उसको, वो मन मत जाए, बोले कॉलेज जाओ मत, एडमिशन लो ही मत। लेकिन जो रिपोर्ट करने जा रहा है वो अपने पास में वो कॉलेज की फीस और डॉक्यूमेंट्स जो रिक्वायर्ड हैं वो लेकर के जाएगा। अब आप बोलोगे सर कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं, तो मैं बता देता हूं कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं। आपको ये सारे डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे जो भी कैंडिडेट जा रहा है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये डॉक्यूमेंट आपके पास में होने चाहिए at the time of reporting to the institution, और सारे के सारे ओरिजिनल कॉपी में चाहिए। ओके, तो ये स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग। अब ये सारे डॉक्यूमेंट लेने के बाद में कैंडिडेट मूव कर रहा है, रिपोर्ट करने गया, और रिपोर्ट करने के बाद में वो कहता है कि उसके दिमाग में एक चीज चल रही है। वो कहता है कि कहीं मैं फीस दे दूं, एडमिशन ले लूं और राउंड टू में इससे भी अच्छा कॉलेज अगर मिल रहा है तो यार ये ले लेंगे, मैं वहीं का तो नहीं रह जाऊंगा। तो नहीं, आपको वहां पर एक फॉर्म भरना होगा जिसका फॉर्म का नाम है ऑप्शन फॉर्म या विलिंगनेस फॉर्म। और इस विलिंगनेस फॉर्म के अंदर आप देखिए, आपके पास में ये पूछते हैं कि are you willing for upgradation in second round. आप यहाँ पे एडमिशन ले चुके हैं, लेकिन आपकी इच्छा है क्या अपग्रेड होने की, इस कॉलेज को छोड़ने की या फिर इसी को ही लेने की। तो वो बोलेगा कि हाँ साहब, अगर सेकेंड राउंड में यही मिल जाता है तो, तो मैं हूं ही यहाँ पे, अगर मेरे को कोई और अच्छा मिल जाता है तो मैं आपको छोड़ूंगा। तो वो बोलेगा हाँ, फिर यहाँ पे यस टिक कर दो। तो जो कैंडिडेट ने यहाँ पे यस टिक किया है वो राउंड टू के लिए एलिजिबल हो सकता है। और जिसने यहाँ पर नो टिक किया है उसको पता है कि मुझे चाहिए ही नहीं, मैं तो सेटिस्फाइड हूं, तो वो वहीं पर ही रह जाए, उसको राउंड टू में आने की जरूरत नहीं है। करेक्ट। तो जिसने टिक किया है यस फॉर्म को, वो आ रहा है कहां पर, देखो ये देखो, ये यस टिक किया है, ये देखो यस टिक किया है इसने, और यस टिक करने वाला सीधा कहां मूव करेगा, सीधा चॉइस फिलिंग के लिए। मैं अगेन बोल देता हूं यहां पर, जो राउंड टू के अंदर आएगा ना, जो राउंड टू के अंदर आएगा वो इसको ये ओनली काम जो है, ये वाला काम जिसमें न्यू रजिस्ट्रेशन और फी जो पेमेंट है वो ओनली फ्रेश, फ्रेश कैंडिडेट को होगा।
ओनली फ्रेश कैंडिडेट जिसने राउंड वन ज्वाइन नहीं किया है, पहली बार ही आ रहा है, उसको यहां पर वापस वो जिसने पहला काम किया था ना, जैसे राउंड वन में लोगों ने किया था, सेम वैसा काम, रजिस्ट्रेशन, फी पेमेंट, ये करना पड़ेगा। लेकिन जिसने जिसने यहां पर फॉर्म यस भर करके आया है, अपग्रेडेशन चाहता है, वो यहां पर आकर के ओनली चॉइस भरेगा, ओनली चॉइस भरेगा। उसने पेमेंट पहले कर रखा है, रजिस्ट्रेशन पहले करा रखा है। ओके, अब एक और कैंडिडेट कौन बच गया, ये देखो यहाँ पे ये कैंडिडेट बच गया अपना, कौन सा वाला बताओ, कौन सा वाला कैंडिडेट बचा? और वो कैंडिडेट बच गया है जिसने not reported, no report, not report, not reported, जिसने रिपोर्ट नहीं किया वो कैंडिडेट भी कहां आएगा, कहां आएगा, यहां आएगा। उसको रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि वो पहले रजिस्ट्रेशन करवा चुका है। तो जिसने नहीं रिपोर्ट किया और जो रिपोर्ट किया और उसने फॉर्म में यस भरा, वो सिर्फ चॉइस भरने के लिए आएंगे सेकेंड राउंड में। और जिसने राउंड वन काउंसलिंग अटेंड नहीं की वो फ्रेश रजिस्ट्रेशन पैसे देगा और फिर आकर के यहाँ पे क्या करेगा, चॉइस भरेगा। आकर के क्या करेगा, चॉइस भरेगा, नई चॉइस भरेंगे, कंप्लीट नई चॉइस होंगी। ठीक है, अब अलॉटमेंट जो होगा, प्रोसेसिंग होगी, फिर रिजल्ट जो आएगा वो इस चॉइसेस के अकॉर्डिंग आएगा। एंड फाइनली राउंड टू का जो है वो आपके पास में क्या आएगा, सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट आ जाएगा। करेक्ट, ओके। तो सीट अलॉटमेंट का जैसा ही रिजल्ट आया, आपके पास में दो तरीके के रिजल्ट है, या तो यस है और या फिर नो है, या तो यस है या फिर नो है। करेक्ट। अब सुनना मेरी बात, राउंड टू को अगर सीट अलॉट नहीं हुई है, राउंड टू को सीट अलॉट नहीं हुई है, वो क्या करेगा मैं आपको फिर बताऊंगा। बट अपन बात कर रहे हैं किसकी, जिसको राउंड टू में सीट अलॉट हो चुकी है। अब राउंड टू में सीट अलॉट होने के बाद में भी आपके पास दो ऑप्शन है, सुनना। पहला ऑप्शन, इस यहां लिखी हुई बात को भूल जाइए, मैं जो बोल रहा हूं वो सुनिए। या तो करता है नो रिपोर्टिंग, नो रिपोर्ट, वो बंदा रिपोर्ट ही नहीं कर रहा है कॉलेज में जाकर के, वो किसका वेट कर रहा है, वो अपने स्टेट काउंसलिंग के सेकंड राउंड के अलॉटमेंट का वेट कर रहा है, जो कि इस अलॉटमेंट के बाद में अलॉट होता है। ओके, वो सोचता है कि वहां अगर कॉलेज अच्छा मिल जाएगा तो वहां ज्वाइन कर लूंगा। ओके, वो उसका वेट कर रहा है। बट कोई एक ऐसा है जिसको पता है मुझे स्टेट में कुछ नहीं मिलेगा, तो वो ज्वाइन करेगा, तो वो कहां जाएगा, रिपोर्ट करने के लिए जाएगा।
ये देखो उसने क्या कर दिया है, यहाँ पे रिपोर्ट कर दिया है। यहां पर इसको क्या चाहिए, डॉक्यूमेंट्स चाहिए। क्या चाहिए, डॉक्यूमेंट्स चाहिए, पैसे चाहिए। इंस्टीट्यूशन के अंदर जाकर के कॉलेज लेकर के अपनी सीट को फिक्स कर लेगा जाकर के। और अगर जिसने कैंडिडेट ने वो वहां पे एडमिशन ले लिया और फिक्स कर दिया जाकर के, और वो रिपोर्टिंग हो गई है। अब इंपॉर्टेंट बात सुनना मेरी, यहाँ रिपोर्टिंग का टाइम खत्म हो गया। याद करो राउंड टू में रिपोर्टिंग का डेट दिया है नहीं दिया है, वो रिपोर्टिंग डेट तक आपको रिपोर्ट कर देना है। अगर किसी ने रिपोर्ट नहीं किया तो वो सीट खाली रह गई। वो सारी की सारी सीट जितनी भी खाली रही है वो किसको दी जाएगी, सभी रेस्पेक्टिव स्टेट्स को। और वो स्टेट्स क्या करेंगे, अपना राउंड टू का अलॉटमेंट निकालेंगे और राउंड टू अलॉटमेंट में वो जो सीटें यहां से उधर गई हैं उनको भी इंक्लूड करेंगे। तो जो जो कैंडिडेट वहां पर अलॉट हो गया है, मान लेते हैं कि यहां पर किसी कैंडिडेट को अलॉट हो गया, उसने इंस्टीट्यूशन में जाकर के रिपोर्ट करा दिया, क्योंकि आपको पता है राउंड टू अलॉट कब होता है, रिपोर्टिंग के बाद में। अगर आपने यहाँ सीट नहीं ली और वहां भी नहीं ली तो रह जाओगे ना। तो अगर किसी ने रिपोर्ट करा दिया यहाँ आकर के और वो चाहता है कि मेरे को स्टेट से अच्छा मिल रहा है यार, तो भाई उसको सीट नहीं मिलेगी स्टेट से, क्योंकि वहां पर चला जाता है कि इस रोल नंबर के कैंडिडेट ने ऑल इंडिया की सीट को रिपोर्ट कर लिया है, वो एलिजिबल नहीं है। अब न तो वो राउंड टू के लिए एलिजिबल है, न मॉपअप के लिए एलिजिबल है, न किसी इस मॉपअप के लिए एलिजिबल है, कहीं एलिजिबल नहीं है वो, यहाँ लॉक हो गया वो। जिसने रिपोर्ट नहीं किया वो एलिजिबल है, वो स्टेट में एलिजिबल है राउंड टू के लिए, वो स्टेट के मॉपअप के लिए एलिजिबल है, और वो यहाँ के एमसीसी के मॉपअप के लिए भी एलिजिबल होगा। तो आप कहोगे कि सर ये तो रिस्क वाला बात हो गया, हमें कैसे पता चलेगा? तभी तो इतने दिन तक हम कह रहे थे कि आप अपने आप को देखो कि आपकी रैंक किसके आसपास आ रही है, आपको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसलिए तो हम कहते थे मिस्टेक मत होने देना, एक गलती की वजह से आपका कॉलेज छूट सकता है। और मैं नहीं कहता था आपको कि स्टेट काउंसलिंग ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, आपको स्टेट में सीट मिल रही है या नहीं मिल रही ये पता होना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आया समझ में? अब जिसने रिपोर्ट नहीं किया उसका क्या, तो उसका पैसा डूब गया। जो ऊपर भरे थे ना पैसे, ज्यादा अमाउंट नहीं है, अगर गवर्नमेंट के लिए अगर दिया था तो दस हजार रुपये दिया था, वो डूब गया उसका, ठीक है। बट उसको सीट कहाँ मिल रही है, ऑल इंडिया स्टेट काउंसलिंग के सेकेंड राउंड में मिल रही है, वो मिले लेगा वहां पे। या फिर वहां भी नहीं लेना चाहता तो ये मॉपअप के अंदर आ सकता है। कहां पर आ सकता है, मॉपअप के अंदर। और मॉपअप की डेट तो एमसीसी ने दे ही रखी है, तो मॉपअप में आ सकता है कौन सा वाला कैंडिडेट जिसने रिपोर्ट नहीं किया है, बस पैसा डूब जाएगा इसका, कोई बड़ी बात नहीं है इसके लिए, ठीक है। बट वो मॉपअप में जा सकता है। कहां जा सकता है, मॉपअप में। ये वाला कहीं नहीं जा सकता, नो एग्जिट।
ठीक है, एंड हो गया Counseling उसका। नॉट रिपोर्टेड है, नॉट रिपोर्टेड कहां जा रहा है, मॉपअप में। अब आप बताओ, वो पहला पैसा भरा था वो तो गया ना, अब मॉपअप के अंदर अगर उसको आना है तो उसको फ्रेश रजिस्ट्रेशन कराना होगा। वापस जो वो काम पहला किया था ना, रजिस्ट्रेशन, पेमेंट और चॉइस फिलिंग, ये वापस करना पड़ेगा, पेमेंट वापस देना पड़ेगा। वो तो लैप्स हो गया, यहाँ तो खा गए। नया पेमेंट देने के बाद में मॉपअप के अंदर मैंने सारे इंस्टीट्यूट बता दिए आपको। ऑल इंडिया कोटा तो स्टेट में चला गया, बची हुई सीट है ना, एएफएमसी ने अपनी भरी ली। अब पीछे जो बच गई जितनी भी, इस बार एम्स और जिपमर भी ऐड है मॉपअप में, वो सारी की सारी जो सीट्स हैं उनके लिए ये बंदा एलिजिबल है। और मॉपअप में अगर उसको मिल जाता है तो देखो मॉपअप जो है वो कंटिन्यू होगा और मॉपअप के अंदर ये बंदा कंटिन्यू नया रजिस्ट्रेशन करेगा और रिजल्ट पब्लिश हो जाएगा और मॉपअप के अंदर जो जितने भी सेंट्रल जो भी इंस्टीट्यूशन है उसमें उसको सीट मिल जाएगी। अब उसको क्या करना पड़ेगा, वहां जाकर के रिपोर्ट करना पड़ेगा ना। अगर वो रिपोर्ट कर देता है वहां जाकर के तो अच्छी बात है, ठीक है। उसको अगर लगता है कि नहीं मेरे को स्टेट के मॉपअप में मिल जाएगा तो वो यहाँ पे रिपोर्ट नहीं करेगा, तो यहाँ रिपोर्ट नहीं करेगा तो फिर पैसा डूब जाएगा। और फिर स्टेट वाले मॉपअप में कॉलेज अगर वो ले लेता है तो यहाँ बताओ सीट खाली रह गई ना। अब इस सीट का क्या होगा, इस सीट के अंदर जिस कॉलेज में सीट खाली रह रही है उनको फ्रीडम दे दी जाती है कि आप अपने आप से ही कैंडिडेट को बुला लो और एडमिशन दे दो। करेक्ट है या नहीं है? ऐसे स्टेट के अंदर अगर सीट खाली रह जाती है मॉपअप में, किसी का तैयारी करने का मूड हो गया वापस, तो वो स्टेट वालों को फ्रीडम मिल जाती है उस कॉलेज के सीट को कि आप किसी को भी बुला करके वहां पे एडमिशन दे दो। ऐसे सारा का सारा प्रोसेस होता है। तो ये प्रोसेस आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट था। और इसी तरीके से इसमें अगर कोई भी डाउट आपको आए तो आप हमें लिख सकते हैं। आप गूगल फॉर्म में क्वेरीज पूछिए इसके रिगार्डिंग कि सर जो Counseling का जो Procedure था उसमें हमको ये डाउट रह गया है, है ना, कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है वो तो मैंने आपको बता ही दिए हैं। इसमें एक बॉन्ड वाला जो है उसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि कॉलेजेस में जो बॉन्ड होते हैं वो क्या होते हैं। और भी कोई डाउट्स हैं specially regarding to procedure of counselling, वो क्वेश्चन ना पूछें कि सर मुझे सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी इतनी रैंक पर। आप ओनली जो अभी मैंने समझाया है, जो डेट्स एनटीए ने दी है और जो Procedure हमने देखा है उसमें अगर कोई कंफ्यूजन हो तो आप बताइएगा। मुझे नहीं लगता है कि जिस तरीके से मैंने आपको बताया है अब आपके दिमाग में कोई कंफ्यूजन रहा होगा। फिर भी है तो आप हमें लिखिए गूगल फॉर्म में रिगार्डिंग Counselling Procedure क्वेरीज जो है। ओके, तो थैंक यू सो मच। और वीडियोस में लेके आऊंगा, देखते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए। Thank you.